नमस्कार, NEERJA'S KITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाना सीखेंगे एक ही आइसक्रीम बेस से तीन चार प्रकार की आइसक्रीम हम किस तरह से बना सकते हैं। ये मैंने आइसक्रीम बेस बना के रखा हुआ है। आइसक्रीम बेस किस तरह से बनाते हैं इसका वीडियो मैं बहुत पहले डाल चुकी हूँ। ऊपर आई बटन में मैं इसका लिंक दे दूंगी, तो प्लीज़ आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। उसमें मैंने दूसरे ब्लेंडर से ब्लेंड करके बताया था, तो वो ब्लेंडर टूट गया था मेरा, तो इसलिए मैं इस बार आपको फिर से बता रही हूँ इस वाली मशीन से फेंट के। ये वाली मशीन सबसे बेहतरीन होती है आइसक्रीम को फेंटने के लिए। मिक्सी में भी उतनी अच्छी नहीं आपकी फ्लफी आइसक्रीम बनेगी जितनी अच्छी इस वाले ब्लेंडर से बनती है। तो इस तरह से पहले मैंने आइसक्रीम बेस को फेंट लिया है, फिर उसमें हम ये non dairy cream जो केक वगैरह में लगती है वो हमने डाली है और फिर हम इसको फेंटेंगे। ये सारी प्रोसेस पुराने वीडियो में है, आप उसमें से अच्छे तरीके से पूरी विधि देख लीजिए। चूंकि ये नया ब्लेंडर मैं यूज कर रही हूँ तो आपको इसका मैंने थोड़ा सा बताया है। तो इसको एक दो मिनट फेंटने के बाद में थोड़ा सा थर्टी सेकंड का रेस्ट देना है मशीन को, फिर उसके बाद एक दो मिनट फेंटिए। ऐसे करके आप कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक इसको फेंटेंगे तो आपकी ये आइसक्रीम जितनी आपने आधा लीटर या एक लीटर जो भी दूध लिया है उससे चार गुनी कम से कम ये आइसक्रीम बनेगी। तो आज हम ये बेस तैयार कर रहे हैं। अभी इस तरह से फेंटने के बाद में ये हमारा बेस तैयार होएगा। इससे हम तीन चार प्रकार की आइसक्रीम बनाना सीखेंगे। इस बेस में आप चाहे तो कोई भी फ्रूट पल्प या क्रश जो भी आपके पास में है, चाहे स्ट्रॉबेरी है, मैंगो है या फिर ओरियो बिस्किट है या और भी कोई लीची है, कोई भी फ्रूट आप इसमें मिक्सी में पीस लीजिए, थोड़ी सी शक्कर डाल के और इसमें मिक्स कर दीजिए, बस उसी फ्लेवर की आपकी आइसक्रीम बनके तैयार हो जाएगी। ये प्लेन बेस है, इसमें आप कोई भी फ्लेवर, फ्लेवर ऐड करके कई तरह की आइसक्रीम बना सकते हैं। इसमें चॉकलेट आइसक्रीम भी आप बना सकते हैं, थोड़ा सा कोको पाउडर और चॉकलेट को इसमें मिक्स कर दीजिए और बस ब्लेंडर से ब्लेंड कर लीजिए। ये हमारा बेस अब बन के तैयार हो गया है, बहुत अच्छा फ्लफी हो चुका है। अब हम इसको डिवाइड कर लेंगे और अपन आइसक्रीम बनाएंगे। तो मैंने ये इसको निकाल लिया है एक बर्तन में। तो पहले हम बनाएंगे स्ट्रॉबेरी क्रश डाल के स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की आइसक्रीम। इसमें मैंने स्ट्रॉबेरी का क्रश डाला है पाँच छह चम्मच। चूंकि ये मीठा रहता है तो इसमें एक्स्ट्रा शक्कर डालने की जरूरत नहीं है। अगर आप स्ट्रॉबेरी पीसते हैं तो आप स्ट्रॉबेरी के साथ में चार पांच चम्मच शक्कर भी पीस लीजिए, फिर इसमें इसको मिलाइए। और मैंगो भी यदि मिलाते हैं तो उसमें भी आप शक्कर मिला लीजिए, फिर उस पल्प को इसमें डालिए और इसको अच्छे से इसी बीटर से बीट कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। सारा अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद, बाद में हम इसको फ्रीजर में जमने के लिए कम से कम पाँच छह घंटे या ओवरनाइट के लिए रख देंगे तो हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी जम के तैयार होगी। अब इसी तरह से जो ये हमारी बाकी बची हुई आइसक्रीम है, इसमें आप जो फ्लेवर डालना चाहते हैं आप उसमें डाल सकते हैं। Strawberry ice cream बन के तैयार हो गई है। अब हम इसको फ्रीजर में रख देंगे। इस तरह के आप प्लास्टिक कंटेनर या एल्यूमिनियम का कंटेनर हो, उसमें पूरा भर के और अच्छे से ढक्कन लगा के आप सेट होने रख दीजिए। इसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं जमते, कुछ भी नहीं होता है। बस आराम से आप आठ दस घंटे के लिए, छह घंटे के लिए, जब आपके अच्छे से जम जाए उतनी देर के लिए आप रख दीजिए और बस बढ़िया एंजॉय कीजिए इस आइसक्रीम को। अब जो हमारी ये बाकी बची हुई आइसक्रीम है, ये हम प्लेन वेनिला बनाकर अभी रख दे रहे हैं फ्रीजर में। मुझे अभी प्लेन वेनिला की जरूरत है तो मैं अभी प्लेन वेनिला ही बनाकर रख रही हूँ। उस, इसी बेस में यदि आप चाहते हैं कोई दूसरा फ्लेवर बनाना, तो जैसा मैंने बताया आप इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं और उसमें इसको रख के जमा सकते हैं। तो अभी मैं और इस तरह से हमारी जो ये वेनिला आइसक्रीम बनेगी, यदि बाद में भी आपको बनी बनाई आइसक्रीम से कोई दूसरा फ्लेवर ऐड करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए आज हम वही करके देखते हैं। पहले वेनिला को हम रख देते हैं जमने के लिए, उसके बाद हम देखेंगे कि हम उसका और किस तरह से फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। इस डब्बे में रख के हम इसको फ्रीजर में रख देंगे तो ये भी हमारी आइसक्रीम बनके तैयार हो जाएगी। ओवरनाइट रखने के बाद में हमारी आइसक्रीम बनके तैयार हो गई है। तो ये वेनिला आइसक्रीम तो हम लोगों ने आधी वेनिला यूज हो गई है मेरी, अब ये आधी बची है। तो चलिए इसका मैं बताती हूँ इसका हम किस तरह से फ्लेवर इस वक्त भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने थोड़ी देर पहले निकाल के बाहर रख दी थी तो ये काफी सॉफ्ट हो गई है। अब इसको हम चम्मच से ही मैश कर लेंगे। इस तरह से चम्मच से दबा दबा के इसको मैश कर लीजिए और हम इसमें मिलाएंगे अब ओरियो बिस्किट। तो इस तरह से अगर आपके पास में बाजार की भी वेनिला आइसक्रीम है, उसमें आपको कोई फ्लेवर मिलाना है तो आप इस तरह से उसको मैश कर लीजिए और उसमें आप कोई भी फ्लेवर ऐड करके दूसरे फ्लेवर की आइसक्रीम बना सकते हैं। तो मैंने ये ओरियो का एक पैकेट बिस्किट लिया हुआ है। इस बिस, इन बिस्कुट को हम एक जिपलॉक बैग में डालेंगे और बेलन की सहायता से इनको क्रश कर लेंगे। हल्के हाथों से हम इनको दबा के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे, एकदम बारीक नहीं करना है, थोड़े दरदरे टाइप के मोटे-मोटे टुकड़े रहना चाहिए। तो इस तरह से हम कूट लेंगे पहले और हल्के हाथों से बेलन को चला देंगे तो इसके छोटे-छोटे टुकड़े हो जाएंगे। अब इन टुकड़ों को हम आइसक्रीम में मिक्स कर लेंगे।
वेनिला और चॉकलेट का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है, तो साथ में ये ओरियो बिस्किट और वेनिला फ्लेवर की आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया आइसक्रीम ये लगेगी। इस तरह से बिस्किट के चूरे को हम इसमें मिक्स कर देंगे और चम्मच से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और बस इसको जमने के लिए रख दीजिए। ये आइसक्रीम बहुत जल्दी जम जाएगी क्योंकि ये ऑलरेडी जमी हुई है और मुश्किल से तीन या चार घंटे लगेंगे और हमारी आइसक्रीम बनके तैयार हो जाएगी। इसको हम फ्रीजर में रख देंगे। अब हमारी आइसक्रीम देखिए बनके तैयार हो गई है। इसको हम स्कूपर की मदद से स्कूप निकाल लेंगे। आप स्कूपर को पहले गर्म पानी में डिप कर लीजिए तो आसानी जाएगी, बहुत आराम से आइसक्रीम निकल जाएगी। देखिए कितनी सॉफ्ट और कितने बढ़िया स्कूप्स निकल रहे हैं। बहुत ही बढ़िया आइसक्रीम जमी है, बिल्कुल बाजार जैसी। एक बार आप इस तरह से ट्राई करके देखिए, आपको भी विश्वास नहीं होगा कि आपने ये घर में बनाई है आइसक्रीम। ये हमारी ओरियो बिस्किट की आइसक्रीम तैयार हो गई है। इसी तरह से हमने जो अपनी स्ट्रॉबेरी तैयार करी थी वो भी देखिए कितनी बढ़िया कलर आया हो, बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनी है। ये हमारी Mango ice cream है, इसमें हमने मैंगो पल्प मिलाया है और थोड़ी सी शक्कर। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।